A smooth inclined plane of angle of inclination 30 degree is placed on the floor of a compartment of a train moving with a constant acceleration A. एक ट्रेन है जो कांस्टेंट एक्सेलरेशन ए से मूव कर रहा है, उसके कंपार्टमेंट के अंदर में एक स्मूथ incline plane जिसका इंक्लिनेशन 30 डिग्री है उसके कंपार्टमेंट के फ्लोर में रख दिया गया। ट्रेन मोशन में है, उसके अंदर में incline plane उसके कंपार्टमेंट के फ्लोर पर रख दिया गया, ठीक है। When a block is placed on the inclined plane, जब एक ब्लॉक उसको incline plane पे प्लेस किया जाता है, it does not slide down, वो स्लाइड नहीं होता है, incline plane पर नीचे की तरफ स्लाइड नहीं होता है, और अप द प्लेन, ना ही वो ऊपर जाता है, ठीक है, ना नीचे ना ऊपर। So find the acceleration A of the train. Train का एक्सेलरेशन क्या है ये निकालना है, ठीक है, बहुत सिंपल और कंसेप्चुअल। सो देखिए ट्रेन है, let this is the compartment of train moving with acceleration A, ठीक है। इसके फ्लोर पर, दिस फ्लोर पर हम लोगों ने क्या किया, एक incline plane रख दिया गया जिसका इंक्लिनेशन 30 डिग्री है, इंक्लिनेशन 30 डिग्री है, उस रखा गया, और उसके ऊपर एक मास जब रखा गया तो ये मास ना ही नीचे आता है ना ही ऊपर जाता है, ठीक है। Mass is stationary with respect to the incline plane, ठीक है, उसके सरफेस के रिस्पेक्ट में वो स्टेशनरी रहता है, ठीक है, मोशन नहीं करता है। सो देखो आपको निकालना है ए का वैल्यू। सो जब इस मास को, मास का कुछ भी वैल्यू हो, मान लो मास का मास अगर एम है, सो डाउन द इंक्लाइन क्या फोर्स लगेगा, एम जी साइन 30 डिग्री, है ना, ठीक है। मास आपने रखा इस तरह से, इंक्लिनेशन थीटा है, सो क्या होता है, M G downward, this is M G cos theta, down the plane M G sine theta, ठीक है, ये है ओके। अब ये मास क्या है, मास तो incline plane पर रखा गया और incline plane मोशन में नहीं है, प्लस वो incline plane क्या है आपका कंपार्टमेंट के अंदर में है, ठीक है, कंपार्टमेंट के अंदर में वो मोशन नहीं कर रहा है, बट ये कंपार्टमेंट के साथ मूव कर रहा है, ठीक है ना। सो एक pseudo force क्या होगा, एक pseudo force लगेगा आपका इसके ऊपर, स्मॉल मास के ऊपर जो पीछे की तरफ होगा ए, ठीक है। सो इस pseudo force के कारण एम ए, ठीक है, pseudo force क्या होता है, mass of the body into the acceleration, ठीक है, कंपार्टमेंट का एक्सेलरेशन अगर ए है सो इस पर pseudo force क्या लगेगा, इस बॉडी का mass into the acceleration of this compartment, M A पीछे की तरफ में, ठीक है। So prevent the sliding down, prevent it from sliding down, upward कोई फोर्स होना चाहिए। सो वो अपवर्ड फोर्स का कंपोनेंट कहाँ से आएगा, इस pseudo force से आएगा, देख लीजिए। सो अप द इंक्लाइन, This ground plane and this force are parallel to each other. So अगर ये 30 डिग्री है सो ये एंगल भी 30 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। This angle is also 30 degree. So ये एंगल 30 डिग्री होने के कारण ये जो upward component of this M A होगा, this is M A cos 30 degree, ठीक है। सो यही वो फोर्स है एम ए कॉस 30 डिग्री जो इसको बैलेंस कर लेगा और ये ब्लॉक ना ही नीचे जाएगा ना ही ऊपर जाएगा, ठीक है। सो क्या होना चाहिए, upward force is equal to downward force. So हम लोग क्या लिख सकते हैं, M G sine 30 degree is equal to M A cos 30 degree, okay. So M cancel both, both side, so ये जी साइन 30 डिग्री हो जाएगा divide by cos 30 degree is equal to A. So A का वैल्यू क्या हो गया, जी टेन 30 डिग्री, और टेन 30 डिग्री का वैल्यू कितना आएगा, one by root three, so it is G by root three, ठीक है। सो जो कंपार्टमेंट का एक्सेलेरेशन होगा वो जी बाई रूट थ्री होना चाहिए। अगर जी बाई रूट थ्री कंपार्टमेंट का एक्सेलेरेशन होगा, सो अगर इंक्लिनेशन 30 डिग्री है प्लेन का तो उस पर कोई भी मास अगर रखिएगा सो ना ही नीचे जाएगा ना ही वो ऊपर जाएगा, ठीक है। So this would be the, this would be the acceleration of the compartment of the train, ठीक है। So A equal to G by root three, ठीक है। सो ओवरऑल ट्रेन का भी एक्सेलेरेशन यही है, है ना।